हैलो बच्चो आप सभी को नमश्कार जैहिन तो प्यारे बच्चो आज हम इस वीडियो में करेंगे क्लास 6 साइंस और अध्यायस में सात्वा हैं पोधों को जानिये तो पोधों के बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे कोधों को जानिये जो लेसन है इसको हम पाठय पुस्तक में समझेंगे और जो आपके कोश्चन के अंसर बन सकते हैं हम उन पॉइंट्स को करेंगे तो आप इस वीडियो को अंतक देखिए जरूर क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको याद करवाने की कोशिस करूँगा आपको समझा के याद करूँगा जिससे आप एक बार सुनने से ही आपके याद हो जाएगा ठीक है और इस से सम्बंदित जो प्रसन बन सकते हैं वो कापी में लिखेंगे ठीक है बचो तो चलिए शुरू करते हैं इसमें हैं पोधों को जानिये तो पोधों को जानिये तो आप अपने आस पास जो है पेड़ पोधे देखते हो बहुत सारे जैसे यह जंगल में जाते हैं तो अलग-अलग तरह के पोधे हमें दिखाई देते हैं जैसे यह लड़का इस पेड़ को पकड़ के खड़ा है यह गुड़ी लड़की है जो निच्छे बैठी है घास वगारा देख रही है और यह इसको देख रहा है तो अलग-अलग तरह के पोधे आपको दिखाई अब लोकन जब हम करते हैं पोद्दे को देखते हैं तो देखिए पोद्दे के भाग आपको क्या क्या दिखाई दे रहे हैं तो इस चित्र में आपको पोद्दे जो हैं पोद्दे के भाग दिखाई दे रहे हैं तो निच्चे जो हैं ये जड़े हैं आप सबको पता हैं और जो पत्ते हैं और ये बीच में जो है ये तना होता है ठीक है और उपर फूल भी लगे हुए है इसके तो ये पोदे के भाग होते हैं जड तना पता फूल और फल भी आते हैं कहीं पोदों पे तो ये सबी पोदे के भाग होते हैं ठीक है बच्चो अब जो भी पेड़ पोदे हम देखते हैं उनको हम वर्गी कृत कर सकते हैं तीन तरह से साख जाड़ी और व्रिक्ष में जो भी पेड़ पोद्धे आप देखते हो वो या तो साख होगा या जाड़ी होगी या व्रिक्ष होगा तो पेड़ पोद्धों को हम तीन भगों में बाट सकते हैं साख जाड़ी व्रिक्ष ठीक है तो इनको हम कैसे देखेंगे वह शाक किसे कहते हैं जाड़ी किसे कहते हैं और व्रिक्ष किसे कहते हैं तो चलिए देखते हैं अब इन में हैं देखिए सबसे पहले शाक आता है शाक क्या होता है तो शाक किसे कहते हैं आपके पैस प्रशन आता है साक किसे कह तो साक होता है हरे और ये समानेत चोटे होते हैं और इनमें अक्सर कहीं साखाइँ नहीं होती फिक है तो जड़ से लेकर तना, पता, सब कुछ हरा होता है इनका कॉमल होते हैं ये इने शाक कहते हैं ठीक है ये छोटे होते हैं समाने ता है और इनकी शाकाई नहीं होती तो जैसे आप चितर में देख रहे हो इसमें तो ये क्या है शाक का पोदा है जो आप एच इतर में देख रहे हो ये शाक है क्योंकि देखिए ये इसका तना भी हरा है कॉमल भी है और सभी पत्ते जो है इसके निचे से सुरू होते है तो ये क्या होती है शाक होती है ठीक है जैसे आप देखते हो जो घास होता है वो शाक होता है जो निचे होता है न चोटा चोटा घास होता है खरपतवार होता है तो वो सभी शाक के उधार्ण है ठीक है बच्चो फिर आगे चलते हैं फिर उसके बाद है हमारे पास जाड़ी जाड़ी किसे कहते हैं इसकी परिभासा आए अगर जाड़ी किसे कहते हैं ये है तना कठोर होता है प्रन्तु अधिक मोटा नहीं होता तो उसे हम जाड़ी कहते हैं ठीक है तो जिस पोद्धे की साखाएं तनी के अधार के समीप से निकलती है तना कठोर होता है लेकिन मोटा नहीं होता उसे जाड़ी कहते हैं जाड़ी आपने देख्यों कि जैसे अनार आपके पास है जैसे गुलाब का पुद्ध होता है वो जाड़ी होती है बेर के बेरी बोलते हैं जिसे बेर के पुद्ध होते हैं जो वो भी जाड़ी हो उसका तना जो है पतला होता है ज्यादा मोटा नहीं होता लेकिन वो मजबूत होता है कठोर होता है तो हम जाड़ी कहते हैं फिर पेड किसे कहते हैं या व्रिक्ष किसे कहते हैं तो कुछ पोधे बहुत उंचे होते हैं उनके तने सुद्रीड होते हैं गहरे होते हैं इन में शाखाएं जो है भूमी से उंचाई पर तने के उपरी भाग से निकलती है उन्हें व्रिक्ष कहते हैं तो व्रिक्ष क्या होते हैं ऐसे पोद्दे जो बहुत उंचे होते हैं जिनका तना जो है मजबूत होता है और गहरे रंका होता है भूरे रंका होता है और उनकी जो साखाएं हैं टहनिया हैं वो धर्ती से उंचाई पे होती हैं बहुत उंचाई पे होती हैं उन्हें हम रिक्स कहते हैं जैसे आम का रिक्स है ठीक है और भी बड़े बड़े विक्स है पीपल है बरगद है ये सबी ब्रिक्स के उधार्ण है ठीक है बच्चो आगे चलते हैं आपको ये चितर दिखा देते हैं तो ये देखिए आपके पास ये शाक का पहले पहले बता दिया था इसका तना कोमल होता है हरे रंका होता है फिर ये दूसरा चितर जो है जाडी का है जाडी में देखो तना मजबूत है लेकिन पतला है और इसकी टैनिया जो है निच्चे से भूमी के पास से ही उट रही है और ये पेड़ है ब्रिक्ष है जो ठीक है इसका तना गेरे रंका है मजबूत है, मोटा है और इसकी टहनिया साखाएं जो हैं धरती से उचाई पर हैं, तो ये बीक्ष है ठीक है, ये शाक है और ये ज्ढड़ी है ठीक है जो तो ये आपने देखी शाक, ज्ढड़ी और बीक्स के पोधे ठीक है उसके बाद हम देखते हैं उसके बाद आती है आपके पास प्रसन आता है विसरपी लता किसे कहते हैं विसरपी लता किसे कहते हैं तो विसरपी लता भी होते हैं कमजोर तने वाले पोधे सीधे खड़े नहीं हो सकते ये भूमी पर फैल जाते हैं इन्हें विसरपी लता कहते हैं ठीक है विसरपी लता ऐसे पोधे होते हैं जिनका तना कमजोर होता है और जो खड़े नहीं हो सकते जो भूमी पर फैल जाते है जैसे ये चितर आप देख रहे हो तो ये विसरपी लता है विसरप होता है सांप और लता यानि जो लता है सांप की तरह धरती पर फैल जाती है जैसे ये कदू है घीया की बेल होती है कदू की बेल होती है या तो इस तरह के जो पोदे होते हैं जिनकी बेल होती है जो धरती प तो जो धर्ती पर फैल जाती है उन्हें विसरपी लता कहती है और कुछ दूसरी एक लता ये होती है जो पेड़ के उपर चड़ती है तो जो निच्चे से उपर की तरफ चड़ती है उसे आरोही बोलते है जबकि कुछ पोधे जो होते है कुछ पोधे सायता से उपर चड़ जाते हैं उनके उपर तो उसे आरोही लता बोलते हैं ठीक है आरोही लता जो होती है जो दूसरे पोधे के उपर चड़ जाती है ठीक है जो लता दूसरे पोधे के उपर चड़ जाती है उसे आरोही कहते हैं ठीक है ये शाक जाड़ी और पेड़ों से अलग होती है जो आरोही लता है और विसरपी लता है ये शाक जाड़ी और पेड़ों से अलग होती है ठीक है बच्चो तो आप अब क्या करोगे आप जब स्कूल जाओगे स्कूल में जाने के बाद आपने क्या करना है आपके स्कूल में या गाओं में या घर में जहां भी आपको व्रिक्स लिखे जाड़ी या विसरपी लता के दो दो पोध्यों के नाम आपने लिखने हैं ठीक है तो आपने ये देखना है जो जो भी है आपके स्कूल में मिलते हैं फिर उसके बाद आता है तना अब पोदे के तने के बारे में हम पढ़ेंगे पेड़ पोदों के तने कैसे होते हैं तो इसमें क्या होता है तने में जो होती है पतियाँ साखाएं कली फल फूल होते हैं ठीक है तने से क्या क्या जुड़े होते हैं तने के उपर क्या क्या होते हैं जो तना होता है पेड़ पोदों का उनके उपर पतियां होती हैं शाखाएं होती हैं कली होती है फाल फूल होते हैं तो ये सभी जो है तने के उपर होते हैं ठीक है उसके बाद है अब हम एक क्रिया क आप से समझेंगे कितना क्या कारिय करता है तो हम क्या करेंगे गिलास लेंगे उसके अंदर लाल से ही डाल देंगे पानी के अंदर गिलास में पानी लेंगे पानी में लाल से ही गोल देंगे और उसके अंदर एक शाक का पोधा लेंगे ठीक है घास खर्पतवार वगरा मिल जाएगा हमें साग का पोदा लेंगे और उसके तने को काटके ऐसे और इसको इसमें डुबोके रख देंगे तो इसको हम एक दिन के लिए डुबोके रख देंगे तो फिर अगले दिन देखेंगे जो हमने लाल शेही डाल ली थी लाल शेंड गोली थी वो तने के रास्ते से उपर चली जाती है ठीक है और जो पत्तों तक चला जाता है तो यह तने का कारिया है ठीक है बच्चो आगे देखते हैं तो यह देखिए जब हम तने को काटते हैं तो आपको ऐसा चितर दिखाई देता है ये वाला तो जहां जिसे लाल रंग है ये तने से अंदर चला गया और यहां से तने से उत्ववा ये पत्तों पे आ जाता है तो तने का काम क्या है तो तने का काम जो है ये है वही कि तना जो है जल जो है तने में उपर की और चड़ता है अर्था तना जो है जल का समवहन करता है और लाल्च यही की भांती जल में विलीन खनीज जो है जल के साथ तने के उपर पत्तों तक पहुंचाते हैं तो ये तने का काम क्या है तने का कारिया है जड से पानी लेना और पोशक तत्व लेने और उनको पत्तों तक पहुचाना तो ये तने का कारिया है उसके बाद हम पत्त के बारे में देखते हैं पत्त के बारे में देखते हैं पत्त यानि पत्त जो होता है वो क्या होता है कैसे ह होता है तो इसमें देखिए नीचे चित्र दिखाया गया है पत्ते का थीक है तो अब इस चित्र में देखिए इसमें बोला है पत्ते का वहःभाग जिसके द्वारा वहत तंने से जुड़ा होता है उसे परण evrint कहते हैं ठीक है परणवरींत किसी कहते हैं ये प्रसन आता है तो पत्ते का भाग जिसके द्वारा तने से जुड़ा होता है उसे परणवरींत कहते हैं तो निच्चे चित्र में देखिए तो ये तना है तने के साथ ये जो डंडी आपको छोटी दिखाई दे रही है जिस पे परणवरिंत लिखा हुआ है तो ये जो होता है परणवरिंत होता है यह पत्ता जो है जिसके द्वारा तने से जुड़ा होता है उसे परणवरिंत कहते हैं और फिर फलक किसे कहते हैं प्रसनाता है फलक किसे कहते हैं तो पत्ती के चप्टे हरे भाग को फलक कहते हैं जो पत्ती है उसका चप्टा और हरा भाग है आपको दिखाई दे रहा है ये चप्टा और जितना भी हरा भाग आपको दिखाई दे रहा है यह से पटल कहते हैं या फलक कहते हैं ठीक है पटल या फलक फिर उसके बाद है उसके बाद है शीरा की से कहते हैं यह भी प्रसन आता है शीरा की से कहते हैं पत्ती की रेखित सरंचनाओं को शीरा कहते हैं यानि पत्ती के बीच में जो रेखित सरंचनाओ होती है इसे मध्य शीरा कहते है और पत्यों की सिराओं दवारा बनाएगे डिजाइन को सीरा विन्यास कहते हैं तो पत्ति के बीच में जो सरचनाएं होती है उसे सीरा कहते हैं और पत्ते के बीचों बीच एक मोटी सीरा होती है ऐसे मध्य सीरा कहेंगे और पत्तियों द्वारा के उपर जो सीराओं का डिजाइन बना होता है है उसे सीरा विन्यास कहते हैं तो यह सीरा विन्यास दो तरह के होते हैं ठीक है तो दो तरह के सीरा विन्यास होते हैं यदि यह डिजाइन मध्य सीरा के दोनों और जाल जैसा है तो उसे हम बोलते हैं जाली का रूपी सीरा विन्यास ठीक है अगर मध्य सीरा के दोनों तरफ अलग अलग दोनों तरफ जाल बना होता है उसे जाली का रूपी सीरा विन्यास कहते हैं और घास की पतियों में आपने देखा होगा घास की पतियों में एक सीरा विन्यास होता है जो एक दूसरे के समांतर होते हैं तो ऐसे सीरा विन्यास को समांतर सीरा विन्य कहते हैं ठीक है तो सीरा विन्यास दो तरह के होते हैं जाली का सीरा विन्यास और समांतर सीरा विन्यास तो ये आपको अभी चितर में दिखा देता हूँ मैं दोनों तरह के सीरा विन्यास तो ये देखिए पतियों में सीरा विन्यास है ये एक है जाली का रूपी और दूसरा ह समांतर ठीक है तो जाली का रूपी जो है इसमें है पीपल का पता देख रहे हो आप इसके बीचो बीच जे मोटी लाइन आपको दिखाए रही है इसे मध्य सीरा कहते हैं और जो भी सारी लाइने आपको दिखाए रहे हैं इसे सीराएं कहते हैं और जब मध्य लाइन के दुन जाली का सीरा विन्यास होता है और इधर दूसरे चितर में देखिए इस ये घास का पोदा है इसके जो पत्तों में सीरा विन्यास है वो सिमांतर है इस तरह से निच्चे से उपर लाइने जा रही है इसमें सिद्धी जब भी आप देखोगे इस पत्ते को हाथ से छूके तो आ है या तो आपने इस तरह के जो घास होते हैं की पत्यों में समांतर सीरा विन्यास होता है फिर उसके बाद अब आगे हैं पत्यों का क्या कारिया है तो पत्यों को कारिये के लिए हम क्या करेंगे एक पोदा लेंगे जो भी आपके गमले में या कहीं भी श्कूल में छोटा पोदा लगा होगा तो हम क्या करेंगे उसके उपर एक पॉलिथीन बांदेंगे जैसे आपको चित्र में दिखाई दे रहा है पत्ते अंदर हो जाने चाहिए और पॉलिथीन बांदेंगे और उसको निच्चे जड़ों में उसकी पानी देंगे और उसको आप एक दिन के लिए बंदा रहने दीजिए तो अगले दिन आप इसका वलोकन कीजिए तो आप देखोगे इस polythene को जब आप हटाओगे तो polythene के अंदर आपको पानी की बुंदे नजर आएंगी ठीक है बेसे के खाली polythene जो है ऐसे ही अलग से बांद के इसकी जड़ों में के पास वैसे रख दो तो आप देखोगे जो ऐसी रखा हुआ है उसके अंदर पानी की कोई बुंद नहीं आएगी लेकिन जिसके अंदर पानी की बुंदे आपको दिखाई देंगी तो ये पानी की बुंदे कहां से आई ये आई है जो पेड़ पोद्दे की पती है न उन से पानी भाब बनके उड़ता रहता है और वो ही पानी की बुंदे जो है इस polythene के अंदर ही कठी हो गई और इसे वासपोद सर्जन कहते हैं ये एक्सपेरिमेंट आप करके देखिए तो प्रसन आता है वासपोद सर्जन किसे कहते हैं तो वासपोद सर्जन होता है जल की बुंदे पत्ती से जल वासप के रूप में निकलती हैं इस क्रिया को वासपोद सर्जन कहते हैं और इस प्रक्रम के द्वारा कोदे बड़ी मात्रा में जल वायू मंदल में छोड़ते हैं तो जिसके कार्ण वहाँ पे वर्षय अदिक होती है जहां प्रेड़ पोदे अधिक होते हैं ठीक है बचो तो जल की बूंदे पत्तों से जल वास्प के रूप में बाहर निकलती रहती हैं जिसे हम जल वास्पों उत्सर्जन कहती हैं ठीक है तो उसके बाद है उसके बाद है दूसरा प्रियोग हम करेंगे तो इसमें प्रियोग में हमने क्या करना है एक तो पत्तों का क् कि वो वास्पोत सरजन करते हैं ठीक है दूसरा क्या कारी है पत्ते का तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा एक पत्ता लेंगे ठीक है ये हरा पत्ता ले लिया और इस पत्ते को हमने पानी में उबालना है ठीक है पानी में उबालना है तब तक उबालना है जब तक इसका सारा हरा रंग पानी में बाहर ना निकल जाए तो जब इसका रंग बाहर निकल जाएगा न तो उस पत्ते को निकाल के हमने दूसरी एक चाइना डिसमे कटोरी में लेना है उस पत्ते को डाल देना है यहां पे और उसके उपर जो है, आयोडीन का डाल लेंगे आयोडीन की बुंदे जब डालते हैं तो इसका रंग जो है बैंग नहीं हो जाता है तो इससे क्या पता लगता है कि जो पता है वो उसके अंदर कार्बो हाइडरेट्स है यानि वो भोजन का निर्मान करते हैं पतियां तो हरी पतियों का क्या का रिया है दूसरा पेड़ पोद्धों के लिए बोजन का निर्मान करते हैं हरी पतियां करते हैं जिन में क्लोरोफिल होता है तो इस प्रेक्षन से हम क्या पता लगाते हैं इस प्रेक्षन से हम निकालते हैं कि पत्ती में क्या है मंड है ठीक है जैसे आलू में भी मंड होता है हमने पहले भी किया है अलू के उपर आयोडीन की बूंदे ढली, तो आलू में है मंद कोदे के अन्य भाग से आकर एक अत्रित हो जाता है, प्रントु, पतियां जो होती हैं, वो क्या करती हैं, पतियां, पतियां जो हैं, और पतियां और एक हरे रंग के पदार्थ की उपस्तिती में अपने भोजन मनाती है हरा रंग जो होता है वो कलोरोफिल बहुलते हैं से और इस प्रक्रिया में जल बनता है कार्बन डाइकसाइड गैस का उपयोग होता है ठीक है तो जो पेड़ पोदे हैं वो उसकी हरी पतियां और कलोरोफिल की उपस्तिती में जल और कार्बन डाइकसाइड के उपयोग से अपने भोजन का निर्मान करती हैं इस प्रक्रम को प्रकाश संसलेशन की क्रिया कहते हैं और इस क्रिया में oxygen बाहर निकलती है, यानि पेड़ पोध्धे जो है oxygen बाहर छोड़ते हैं और पतियों से द्वारा संसलेशित भोजन जो है पोध्धे के विभिन भागों में इकठा हो जाता है, संगरहित हो जाता है ठीक है जो भोजन पतियां मनाती हैं तो वो पोदे के विविन भागों में जमा हो जाता है तो इसमें अब पत्ति का क्या क्या कारिया आया पत्ता जो है एक दो जल का उपयोग करके अपना भोजन बनाती है पोदों के लिए और पतियों से जल की कुछ मातरा का हरास जो है वासपोत सरजन द्वारा होता है तो ये दो कारिया हैं पतिगे एक तो जल का उप्योग करके भोजन का निर्मान करना और दूसरा जो है पतियों से जो है जल वासपोत सर्जन के द्वारा वाईयू मंडल में उड़ता रहता है ठीक है तो उसके बाद जो टना है तना पानी कहां से लेता है तने को पानी मिलता है वो पत्तों तक जाता है पत्ते जो है प्रमभोजन बनाते है वासपोत सर्जन करते हैं लेकिन अब तने को पानी कहां से मिलता है वो मिलता है जड़ के द्वारा ठीक है तो इसके बारे में हम next वीडियो में समझेंगे और भी lesson जो रहता है वो next वीडियो में हम करेंगे तो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए घंटी के बटन को दवाईए और अपने दोस्तों के पास भी इसको भेजिए ठीक है बचो तो इस चैनल के माद्यम से आपको साइस और मैथ दोनों की त्यारी कराई जाती है तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लेजिए ठीक है बचो ओके फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ धन्यवाद जहें